Six number if A and B are two finite set और कह रहा है कि number of element set A में number of element set B से ज़्यादा है। ए सेट में नंबर ऑफ़ एलिमेंट जो है बी सेट से अधिक है। And the difference between number of element of power set A and B is 96 अच्छा ए और बी के पावर सेट में नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स का डिफरेंस क्या है? 96 है। तो आप अगर बात करेंगे, हम लोग देखेंगे कि ऐसे दो सेट जिनके पावर ऑफ़ सेट में, जिनके पावर ऑफ़ सेट में नंबर ऑफ़ एलिमेंट के डिफरेंस 96 हो जाए, वो सेट कौन सा होगा? देन हमें पूछ रहा है कि ए और बी के नंबर ऑफ़ एलिमेंट का डिफरेंस क्या होगा? देखिए, अगर मैं टू के पावर सेवन में से टू का पावर फोर को सब्ट्रैक्ट करूँ तो आपका 96 आ जाएगा। देख लो, ये 128 और ये माइनस का कितना हो जाएगा? सिक्स सॉरी टू का पावर फाइव लूँगा तो टू का पावर फाइव थर्टी टू हो जाएगा। यहाँ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका 96 आ जाएगा। तो ये टू का पावर हम लोग एन जानते हैं, formula power set, number of element in power set, जब एन एलिमेंट हो किसी सेट में तो उसके पावर सेट में नंबर ऑफ़ एलिमेंट टू का पावर एन होते हैं। तो यानी कि पहले सेट में आपके सेवन एलिमेंट हैं और दूसरे सेट में कितने एलिमेंट हैं? फाइव एलिमेंट है। सेट ए में सेवन एलिमेंट है और सेट बी में फाइव एलिमेंट है। तो इनके डिफरेंस क्या हो जाएँगे? तो सेवन में से फाइव को सब्ट्रैक्ट कर दो, टू आ जाएगा। समझे ना? तो यही आपके क्वेश्चन दिए थे, मैंने सारे क्वेश्चन आपको बता दिए। अब इस वीडियो को यहीं पे इन करते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका Bharti Bhavan Ravikant sir, Bharti Bhavan Ravikant sir, Ravikant sir. और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएँगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।